नमस्कार, मैं सुरंजना, आप देख रहे हैं ek news 24। मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में बिहार सरकार ने एक अहम फैसला लिया है। अब बिहार में ANM यानी ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ की बहाली लिखित परीक्षा से होगी। आपको बता दें, पहले यह बहाली अंकों के आधार पर होती थी, जिसमें इनका जिला कैडर होता था, जिसे संशोधन कर अब State कैडर कर दिया गया है। आइए जानते हैं अब खबर विस्तार से। सरकारी अस्पतालों में महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM की नियुक्ति अब लिखित परीक्षा के आधार पर होगी। बिहार राज्य तकनीकी सेवा आयोग लिखित परीक्षा के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों की अनुशंसा करेगी। इसी अनुशंसा पर स्वास्थ्य विभाग द्वारा इनकी नियुक्ति अस्पतालों में होगी। राज्य सरकार ने ANM के कैडर में भी बदलाव कर दिया है। पहले इनका जिला स्तरीय कैडर था, अब कैबिनेट ने इनके कैडर को State कैडर बनाने की स्वीकृति दे दी है। इससे अब ANM का स्थानांतरण किसी भी जिले में किया जा सकेगा। सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM संवर्ग नियमावली 2018 को समाप्त करते हुए बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता नियमावली 2023 को स्वीकृति दे दी गई है। एक बार फिर से आपको बता दें, बिहार में ANM यानी ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ की बहाली अब लिखित परीक्षा के आधार पर होगी। साथ ही साथ इनका संवर्ग राज्य स्तर पर होगा। अब तक इनका संवर्ग जिला स्तर पर होता था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में इसकी स्वीकृति दी गई है। बैठक के बाद कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अब तक ANM की नियुक्ति अंकों और काउंसलिंग के आधार पर होती थी। बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता नियमावली 2023 को कैबिनेट ने स्वीकृति दी है। जानकारी के अनुसार वर्तमान में करीब 11,000 पदों पर ANM की नियुक्ति की अधियाचना तकनीकी सेवा आयोग को भेजी गई है। इस नियुक्ति पर लिखित परीक्षा का निर्णय लागू नहीं होगा। आगे जो नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होगी उस पर नया निर्णय लागू होगा। तो सुना आपने, बिहार में अब ANM की बहाली लिखित परीक्षा से होगी। बहाली की पूर्व नियमावली को निरस्त कर दिया गया है। साथ ही साथ अब इनका State कैडर होगा, जिससे आवश्यकता पड़ने पर इनका स्थानांतरण एक जिले से दूसरे जिले में किया जा सके। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। ऐसे तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए देखते रहें ek news 24 और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।